राधे राधे एवरीवन, आप सभी को gopashtami की बहुत बहुत शुभकामनाएं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको gopashtami की पूजा के लिए हमें जो जो सामग्री चाहिए होगी वो सभी सामग्री मैं आपको दिखाने वाली हूँ। तो देखिए, gopashtami के दिन माना जाता है कि भगवान श्री कृष्ण जी पहली बार गाय चराने के लिए गए थे, इसीलिए इस दिन गाय माता की पूजा की जाती है। तो gopashtami की पूजा के लिए सबसे पहले तो कोशिश करें कि गाय के पास जाकर आप ये पूजा करें। आप गौशाला में जाके पूजा कर सकते हैं या कोई आपके आसपास गाय रखता है तो वहां पर ये पूजा आप कर लीजिए। लेकिन अगर किसी कारण से आप गाय के पास जाकर पूजा नहीं कर पाते हैं तो आप इस तरह की मार्बल की गाय की पूजा कर सकते हैं, या घर में पीतल की गाय की प्रतिमा है तो उसकी पूजा कर सकते हैं, या गैया का फोटो लेकर भी आप गाय माता की पूजा कर सकते हैं। गाय के साथ बछड़ा भी जरूर होना चाहिए, इस बात का हमें ध्यान रखना है। इसके बाद देखिए, पूजा के लिए हमें क्या क्या चाहिए होगा। सबसे पहले तो हम एक लोटा जल ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक लोटा जल ले लिया है। उसके बाद हमें कच्चा दूध लेना है। दूध गर्म किया हुआ नहीं होना चाहिए, कच्चा दूध हमें लेना है। साथ ही हम एक दिया ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने देसी घी का दिया ले लिया है। इसके साथ ही देखिए, हम धूप ले लेंगे। जो भी धूप आप जलाते हो वो आप ले सकते हैं। हम गणेश जी का भी पूजन करते हैं तो गणेश जी की फोटो या मूर्ति हम ले लेंगे। तिलक करने के लिए यहाँ पर हमने रोली ले ली है। हल्दी हम जरूर लेंगे तिलक करने के लिए, और साथ में ही हम चावल ले लेंगे। तो चावल हमें साबुत लेने हैं, टूटे हुए चावल नहीं होने चाहिए। इसके साथ ही भगवान श्री कृष्ण जी का भी पूजन इस दिन किया जाता है, तो हम भगवान श्री कृष्ण जी के भोग के लिए यहाँ पर तुलसी ले लेंगे और वस्त्र स्वरूप समर्पित करने के लिए हम यहाँ पर कलावा ले लेंगे। गाय माता के लिए हम चुनरी ले लेंगे, तो आप चुनरी ले सकते हैं या आप साड़ी भी ले सकते हैं, जो भी आपका सामर्थ्य हो उसके हिसाब से गाय के कपड़े हम ले लेंगे। और साथ ही हमें दक्षिणा ले लेनी है, तो यथासंभव आप दक्षिणा ले लीजिए। घास हमें जरूर लेनी है। तो देखिए, अगर आप घर पर ही गाय की प्रतिमा की पूजा कर रहे हैं तो थोड़ी सी घास हम ले लेंगे, लेकिन अगर आप गौशाला जा रहे हैं या गाय के पास जा रहे हैं तो गाय को चारा आप इस दिन जरूर खिलाएं। साथ ही हम गाय माता के लिए श्रृंगार की सामग्री ले लेंगे, तो जो भी चीज आप गाय माता को समर्पित करना चाहते हैं श्रृंगार की, वो आप ले सकते हैं। इसके साथ ही हम भोग के लिए कोई भी मिठाई ले लेंगे, कोई भी ऋतु फल हम भोग के लिए ले सकते हैं। पीले रंग का फल मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पर हमने केले ले लिए हैं। दिया जलाने के लिए हम माचिस ले लेंगे और कुछ हम फूल ले लेंगे। आप चाहें तो आप फूल माला पहना सकते हैं गाय माता को, नहीं तो आप खुले फूल से भी पूजा कर सकते हैं। और इसी के साथ देखिए, गाय की पूजा करने के साथ साथ हमें भगवान श्री कृष्ण जी की भी पूजा करनी होती है gopashtami के दिन। तो भगवान श्री कृष्ण जी का जो भी स्वरूप आपके पास है आप उनका पूजन जरूर करें। मेरे पास ये छोटे से लड्डू गोपाल जी हैं, मैं छोटे से लड्डू गोपाल जी की सेवा करती हूँ, तो इनका पूजन भी मैं gopashtami के दिन जरूर करूंगी। तो यहाँ पर आप एक घंटी भी जरूर ले लें। तो देखिए, गाय के गले में घंटी बांधना बहुत शुभ माना जाता है, तो इस दिन आप हो सके तो गाय के गले में इस तरह की घंटी जरूर बांध दें। तो फ्रेंड्स, ये वो टोटल सामग्री है जो हमें गोपाष्टमी के दिन गाय की पूजा के लिए चाहिए होगी। गाय के साथ साथ इस दिन भगवान श्री कृष्ण जी का भी पूजन आप जरूर करें। और देखिए, वैसे तो हमें रोजाना ही गाय माता का पूजन करना चाहिए, गाय माता को चारा खिलाना चाहिए, लेकिन अगर आप रोजाना नहीं भी कर पाते हैं तो कोशिश करें कि गोपाष्टमी के दिन आप गाय के पास जाकर गाय को चारा जरूर खिलाएं और गाय का पूजन जरूर करें। अगर किसी कारण से आप गाय के पास नहीं भी जा पाते हैं तो घर पर ही आप गाय की फोटो या मूर्ति का पूजन इस दिन जरूर जरूर करें। और अपने सामर्थ्य के अनुसार गाय के लिए कुछ रुपए निकाल के रख दें। जब भी आगे आपका गौशाला जाना होगा तब आप गाय के लिए रुपए दान कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय गौ माता, राधे राधे।